दोस्तों नमस्कार, यह है margdarshanforcivilservices, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों आज की वीडियो में हम देखेंगे राजनीति विज्ञान व अंतर्राष्ट्रीय राजनीति एवं विधि का महत्वपूर्ण टॉपिक अंतर्राष्ट्रीय कानून या अंतर्राष्ट्रीय विधि। इसके अंतर्गत हम देखेंगे अंतर्राष्ट्रीय कानून का अर्थ तथा विभिन्न विद्वानों द्वारा इसकी कौन सी परिभाषाएं दी गई हैं, राष्ट्रीय कानूनों तथा अंतर्राष्ट्रीय कानूनों में प्रमुख अंतर कौन-कौन हैं तथा अंतर्राष्ट्रीय कानूनों के प्रमुख स्रोत कौन-कौन से हैं, तथा साथ ही हम देखेंगे कि अंतर्राष्ट्रीय कानूनों के प्रकार तथा क्या अंतर्राष्ट्रीय कानून वास्तव में कानून है या नहीं, इसके बारे में भी, क्योंकि अंतर्राष्ट्रीय कानूनों के विपक्ष में विद्वानों द्वारा अनेक मत व्यक्त किए गए हैं। और अंत में हम इस बात के बारे में पढ़ेंगे कि अंतर्राष्ट्रीय कानून भी कानून है। दोस्तों आप इसका pdf भी प्राप्त कर सकते हैं, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। तो आइए शुरू करते हैं आज का ये महत्वपूर्ण वीडियो, अंतर्राष्ट्रीय कानून यानी कि International Law, अर्थ, परिभाषा, स्रोत व महत्व और क्या अंतर्राष्ट्रीय कानून भी कानून है। दोस्तों वर्तमान युग में स्वतंत्र राष्ट्रों के संबंधों में तेजी से वृद्धि हुई है और प्रत्येक स्वतंत्र राज्य दूसरे राज्यों से अपने संबंध बनाने तथा बढ़ाने की चेष्टा करता है। अंतर्राष्ट्रीय कानून विभिन्न राज्यों के पारस्परिक संबंधों और उनके व्यवहारों का नियमन करता है। अंतर्राष्ट्रीय विधि या कानून विभिन्न राष्ट्रों के पारस्परिक संबंधों और उनके व्यवहारों का नियमन करता है। राष्ट्रीय कानूनों के पीछे जहां राज्य के सत्ता का बल होता है, वहीं इसके विपरीत अंतर्राष्ट्रीय कानून स्वतंत्र और सभ्य राज्यों की मान्यता और सद्भावना पर लागू होते हैं। वर्तमान में जो अंतर्राष्ट्रीय कानून है दोस्तों, उसका आधुनिक विचारों तथा फ्रांसीसी क्रांति की देन है। जो अंतर्राष्ट्रीय विधि या कानून है वो आधुनिक विचारों और मुख्य रूप से फ्रांसीसी क्रांति की देन है। और अंतर्राष्ट्रीय विधि या कानून नियमों तथा संधियों का एक सेट है या समुच्चय है जो राष्ट्र राज्यों द्वारा स्वीकार किया गया है। ह्यूगो ग्रोसियस जो हैं, ह्यूगो ग्रोसियस को अंतर्राष्ट्रीय विधि का जन्मदाता माना जाता है। उनकी प्रसिद्ध रचना है on the law of war and peace, जो कि 1625 में प्रकाशित हुई थी। इस कारण से इन्हें अंतर्राष्ट्रीय विधि का जन्मदाता या जनक कहा जाता है। अब आइए देखते हैं दोस्तों, अंतर्राष्ट्रीय विधि या कानून की कुछ विद्वानों द्वारा कुछ परिभाषाएं दी गई हैं, इनके बारे में हम जान लेते हैं। पहली परिभाषा है ओपेनहीम की। तो ओपेनहीम कहते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय कानून प्रथाओं तथा परंपराओं का वह समुच्चय है जो सभ्य राष्ट्रों द्वारा अपने आपसी संबंधों में वैधानिक रूप से बाध्य समझा जाता है।
यानी कि जो अंतर्राष्ट्रीय कानून है ये सभ्य राष्ट्रों द्वारा जो इसको मानते हैं या मान्यता देते हैं उनको उनके ऊपर बाध्य समझा जाता है। हालांकि इसकी बाध्यकारी शक्ति नहीं है अंतर्राष्ट्रीय कानूनों की, लेकिन जो राष्ट्र इनको मानते हैं उनके लिए इस पर इसको बाध्य समझा जाता है। दूसरी महत्वपूर्ण परिभाषा गिलक्राइस्ट की है। गिलक्राइस्ट कहते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय कानून ऐसे नियमों का समूह है जो सभ्य राज्यों द्वारा अपने पारस्परिक व्यवहारों के क्रियान्वयन में और पालन करने में लागू होता है। प्रत्येक राज्य अपने नैतिक स्तर तथा सुविधा के अनुसार इन नियमों का पालन करते हैं। एक अन्य महत्वपूर्ण विचारक हैं प्रोफेसर हॉल। प्रोफेसर हॉल के अनुसार अंतर्राष्ट्रीय कानून आचरण के वे नियम हैं जिनमें आधुनिक सभ्य समाज या सभ्य राज्य अपने को बंधा हुआ मानते हैं और इन नियमों में वही शक्ति होती है जो मनुष्यों के अंतरा अंतरात्मा में होती है। तो प्रोफेसर हॉल के अनुसार कुल मिलाकर जो अंतर्राष्ट्रीय कानून है वो राज्यों की नैतिकता से आधारित या उनसे संबंधित कर दिए गए हैं। अब आइए देखते हैं दोस्तों राष्ट्रीय तथा अंतर्राष्ट्रीय कानूनों में अंतर। राष्ट्रीय तथा अंतर्राष्ट्रीय कानूनों में अंतर। तो दोस्तों राष्ट्रीय कानून राष्ट्र के अंतर्गत नागरिकों के पारस्परिक व्यवहारों को नियमित और नियंत्रित करते हैं, जबकि अंतर्राष्ट्रीय कानून विभिन्न राष्ट्रों के पारस्परिक व्यवहारों का नियमन करते हैं। अतः भावात्मक दृष्टि से दोनों से संबंधों तथा व्यवहारों के नियमन के साधन हैं, लेकिन क्षेत्र और शक्ति के आधार पर दोनों में बहुत अंतर है। तो आइए देख लेते हैं हम इन प्रमुख अंतरों को। पहला अंतर इस बात पर किया जाता है कि राष्ट्रीय कानून राष्ट्र की सीमा तक ही सीमित होते हैं, जबकि अंतर्राष्ट्रीय कानून अत्यंत व्यापक होते हैं और अंतर्राष्ट्रीय कानून संसार के उस संपूर्ण समाज तक व्यापक हैं जिसमें राज्य एक दूसरे से संबंध रखते हैं। दूसरा अंतर है राष्ट्रीय कानूनों का प्रमुख स्रोत राष्ट्र की व्यवस्थापिका या लेजिस्लेचर होता है और अंतर्राष्ट्रीय कानूनों का मुख्य स्रोत राष्ट्र राज्यों के बीच पारस्परिक समझौते तथा अंतर्राष्ट्रीय संगठन आदि होते हैं। तीसरा अंतर है राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय कानूनों में कि राष्ट्रीय कानून राष्ट्र की प्रभुसत्ता के बल पर, जबकि अंतर्राष्ट्रीय कानून राज्यों की अभिमत के ऊपर निर्भर करते हैं। राष्ट्रीय कानूनों पर राष्ट्र का जो प्रभुसत्ता होता है, राज्य का प्रमुख तत्व, वो हावी होता है, जबकि अंतर्राष्ट्रीय कानूनों की अभिमत पर या मान्यता पर जो राज्य हैं उनकी मान्यता या सहमति पर निर्भर करता है। चौथा अंतर है राष्ट्रीय कानूनों के उल्लंघन पर दंड की व्यवस्था है, जबकि अंतर्राष्ट्रीय कानूनों के उल्लंघन पर कोई निर्धारित दंड नहीं दिया जा सकता है।
पांचवा अंतर राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय कानूनों में यह है कि अंतर्राष्ट्रीय कानूनों का पालन राष्ट्रों के संबंधों में राजनीतिक, कूटनीतिक व आर्थिक क्षति के कारण किया जाता है, जबकि राष्ट्रीय कानूनों का पालन दंड के भय और व्यवस्था के कारण किया जाता है। तो दोस्तों, ये था राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय कानूनों में अंतर। आप इसके जो मूलभूत अंतर हैं उसको समझ चुके होंगे। अब आइए देखते हैं अंतर्राष्ट्रीय कानूनों के स्रोत यानी कि सोर्सेज ऑफ International Law. तो अंतर्राष्ट्रीय कानूनों के प्रमुख स्रोत जो हैं वो इस प्रकार हैं। पहला है अंतर्राष्ट्रीय संधि और समझौते। कई प्रकार के अंतर्राष्ट्रीय कानून अंतर्राष्ट्रीय संधियों और समझौतों से हुए हैं। राष्ट्रों के बीच औपचारिक लिखित समझौता भी होता है, द्विपक्षीय या बहुपक्षीय समझौता भी होता है। जो शुरुआती कुछ संधियां की गई थीं अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर, उनके बारे में जान लेते हैं। पहला है आंग्सबर्ग की शांति संधि जो 1555 में की गई थी। वेस्टफालिया की संधि जो थी 1648 में, उटरेक्ट की संधि 1713 में और पेरिस की संधि 1814 में की गई थी। तो अनेक प्रकार के अंतर्राष्ट्रीय संधि और समझौते अंतर्राष्ट्रीय कानून के मुख्य स्रोत होते हैं, इन्हें हम पहले स्थान पर रख सकते हैं। अब आइए देखते हैं अंतर्राष्ट्रीय कानून के जो स्रोत हैं उसमें दूसरा प्रमुख स्रोत है संयुक्त राष्ट्र संघ। तो संयुक्त राष्ट्र संघ अपनी स्थापना के बाद अंतर्राष्ट्रीय कानूनों का प्रमुख स्रोत रहा है। विश्व शांति और सहयोग को बढ़ाने के लिए संयुक्त राष्ट्र संघ नियम बनाता है और ये नियम संयुक्त राष्ट्र के सदस्य राज्यों पर लागू होते हैं और बाद में वही नियम जो होते हैं वो अंतर्राष्ट्रीय कानून का रूप ले लेते हैं। तीसरा तीसरा जो स्रोत है अंतर्राष्ट्रीय कानून का वो है युद्ध तथा अंतर्राष्ट्रीय संघर्ष। तो कभी-कभी युद्ध और विभिन्न राज्य अंतर्राष्ट्रीय संघर्ष में ऐसी परिस्थितियां उत्पन्न हो जाती हैं कि अंतर्राष्ट्रीय कानून आवश्यक हो जाते हैं। इन्हीं परिस्थितियों को रोकने के लिए और दोबारा उनको न होने देने के लिए ऐसे कानूनों की आवश्यकता होती है कि विश्व शांति की स्थापना में राज्य सहयोग दे सके और विभिन्न राज्यों के बीच सहयोगपूर्ण स्थिति बन सके। चौथा स्रोत है कूटनीतिक संबंध। तो विभिन्न स्वतंत्र राज्यों के पारस्परिक संबंध को बनाए रखने के लिए जोड़ तोड़ और होड़ लगी रहती है। प्रत्येक देश दूसरे देश में अपने राजदूत भी भेजते हैं जो पारस्परिक संबंधों को बनाए रखने की चेष्टा करते हैं और अपने देश के अंतर्राष्ट्रीय नीतियों के आधार पर कार्य करते हैं। और ऐसे संबंध जो होते हैं ये भी अंतर्राष्ट्रीय कानून के प्रमुख स्रोत के रूप में समझे जाते हैं।
इसके अलावा रीति रिवाज और परंपराएं। रीति रिवाज और परंपराएं अंतर्राष्ट्रीय कानून के प्रमुख स्रोत हैं। कभी-कभी प्रचलित रीति रिवाज और परंपराएं अंतर्राष्ट्रीय कानूनों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होती हैं। उदाहरण के लिए हम देख सकते हैं कि प्राचीन और मध्यकालीन राज्यों में एक राज्य के शासक दूसरे राज्य के शासकों के साथ कैसा व्यवहार करते थे, वह प्रथा के रूप में दूसरे राज्यों के द्वारा भी स्वीकार कर लिया जाता था और उसी पे आधारित अंतर्राष्ट्रीय नियम भी बनते थे जो शासकों के पारस्परिक संबंधों और व्यवहारों का नियमन करते हैं। छठा स्रोत है अंतर्राष्ट्रीय कानून का कानूनी विधिवेत्ताओं की पुस्तकें। तो विधि शास्त्र के विशेषज्ञ जो हैं उनकी पुस्तकों को भी अंतर्राष्ट्रीय कानून के स्रोत के रूप में स्वीकार किया गया है। अंतर्राष्ट्रीय ख्याति के कानून विशेषज्ञ अपने पुस्तकों में अपने विचारों को व्यक्त करते हैं और इन पुस्तकों में जो व्यक्त विचार हैं उनको आधार मानकर अंतर्राष्ट्रीय कानूनों का निर्माण किया जा सकता है। सातवां प्रमुख स्रोत है अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के निर्णय। तो कभी-कभी विभिन्न राज्यों के बीच उठने वाले विवादों का हल करने के लिए अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय की सहायता ली जाती है और अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के निर्णय भविष्य में नजीर या केस लॉ की तरह प्रयोग किए जाते हैं और ये भी अंतर्राष्ट्रीय जो कानून है उसके लिए प्रमुख स्रोत या आधार का काम करते हैं। तो दोस्तों ये थे अंतर्राष्ट्रीय कानून के प्रमुख स्रोत। अब आइए देखते हैं अंतर्राष्ट्रीय कानून के प्रकार कौन-कौन से हैं, यानी टाइप्स ऑफ International Law। पहला है शांतिकालीन शांतिकालीन कानून या शीतकालीन कानून। तो अंतर्राष्ट्रीय नियमों की दृष्टि से संसार के जो सभी राष्ट्र हैं और संपन्नता सब संप्रभुता संपन्न राज्य हैं उनका समान महत्व है। कोई भी राज्य बड़ा हो या छोटा, धनी हो या निर्धन, विकसित हो या अविकसित, अंतर्राष्ट्रीय नियम के अनुसार सभी बराबर हैं और इनके नियमन के लिए जो कानून बनते हैं उन्हें अंतर्राष्ट्रीय कानून कहते हैं। तो जो शीतकालीन कानून है दोस्तों या शांतिकालीन कानून, ये शीतकालीन स्थिति में या एक राज्य का दूसरे राज्यों से संबंध स्थापित करने के लिए कुछ नियम होते हैं। शीतकालीन या शांतिकालीन नियम वे हैं जब राज्य आपसी संबंधों को बढ़ाने के लिए प्रयासरत रहते हैं। ऐसे में राजदूत होते हैं और विदेशी नागरिकों के साथ कैसा व्यवहार किया जाता है, उनकी सुरक्षा के लिए क्या प्रबंध किया गया है, ये सारी चीज़ें शांतिकालीन कानून या शीतकालीन कानून के अंतर्गत आती हैं। दूसरा है युद्धकालीन कानून। तो युद्ध के समय जो नियम लागू किए जाते हैं वो शांतिकालीन परिस्थितियों से वो स्थितियां भिन्न होती हैं। ऐसे समय में ऐसे कानूनों की आवश्यकता होती है जिनके द्वारा राज्यों के युद्धकालीन व्यवहारों का नियमन हो सके। उदाहरण के लिए ये कानून एक ये निश्चित करते हैं कि किन यंत्रों का प्रयोग करना चाहिए तथा युद्धबंदियों के साथ कैसा व्यवहार किया जाना चाहिए।
तीसरा प्रकार है मानवाधिकार संबंधी कानून। तो मानवाधिकारों की रक्षा के लिए कुछ अंतर्राष्ट्रीय कानूनों का निर्माण किया जाता है जिसे संसार के संपूर्ण मानवता के हित के लिए प्रयोग किया जा सके। चौथा प्रकार है समाज कल्याण संबंधी प्रकार। तो ये जो अंतर्राष्ट्रीय कानून का प्रकार है, इसमें विभिन्न प्रकार की जो संस्थाएं हैं श्रम कल्याण के लिए, इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन, अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन, और स्वास्थ्य के लिए डब्ल्यू एच ओ यानी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन है। ये समाज कल्याण संबंधी अंतर्राष्ट्रीय कानून है। पांचवा प्रकार का कानून आर्थिक कानून है। कुछ कानून ऐसे अंतर्राष्ट्रीय होते हैं जो राज्यों को आर्थिक सहायता पहुंचाने से संबंधित होते हैं। संयुक्त राष्ट्र संघ के द्वारा आर्थिक सहायता या एक राज्य की आर्थिक सहायता संबंधी नियम, जो नियम होते हैं उन्हें आर्थिक कानून कहे जा सकते हैं। छठा प्रकार है राजनीतिक कानून। तो कुछ ऐसे अंतर्राष्ट्रीय कानून भी होते हैं जो विभिन्न राज्यों के बीच संबंधों को बनाए रखने के लिए होते हैं। ऐसे कानून राजनीतिक कानून कहे जा सकते हैं। तो दोस्तों, इस प्रकार हमने देख लिया अंतर्राष्ट्रीय कानून के प्रमुख प्रकार कौन-कौन से हैं। अब आइए देखते हैं अंतर्राष्ट्रीय कानूनों के पालन के कौन-कौन से आधार हैं। तो इसके छह प्रमुख आधार हैं अंतर्राष्ट्रीय कानून के पालन के आधार, क्योंकि अंतर्राष्ट्रीय कानून के पीछे किसी प्रभुता संपन्न राज्य की शक्ति नहीं होती है, फिर भी इसके पीछे अनेक शक्तियां और कारक होते हैं जिनसे राज्य जो होते हैं, संप्रभुता संपन्न राष्ट्र होते हैं, अंतर्राष्ट्रीय विधि का पालन करते हैं। विभिन्न राज्य अंतर्राष्ट्रीय कानूनों का पालन क्यों करते हैं, इसके जो कारण है उसके बारे में हम बता देते हैं। पहला है पारस्परिक समझौता। तो अंतर्राष्ट्रीय कानून जो होते हैं वो राज्यों के पारस्परिक सहमति और समझौते पर निर्भर करते हैं और प्रत्येक राज्य को जो उस समझौते से बंधा हुआ है उसका कर्तव्य होता है कि वे इन नियमों का पालन करें। तो पहला जो पालन का आधार है वो है पारस्परिक समझौता। दूसरा है राज्यों का हित, यानी अंतर्राष्ट्रीय कानून के पालन के पीछे राज्यों का स्वार्थ और उनका हित भी महत्वपूर्ण होता है। तीसरा कारण है लोकमत की शक्ति। जिस प्रकार राष्ट्रीय कानूनों के पालन के पीछे जनमत या लोकमत की शक्ति होती है, उसी प्रकार अंतर्राष्ट्रीय लोकमत की जो शक्ति होती है वो अंतर्राष्ट्रीय कानून का पालन करने के लिए एक दबाव के रूप में कार्य करती है। चौथा पालन का आधार है वो है दंड का भय। तो यद्यपि अंतर्राष्ट्रीय कानून के उल्लंघन के लिए उस प्रकार के दंड निर्धारित नहीं किए गए हैं जैसे राष्ट्रीय कानून के उल्लंघन के लिए किए जाते हैं, फिर भी अंतर्राष्ट्रीय नियमों के संबंध में दंड की व्यवस्था है, जैसे कुछ संधियों से अलग किया जाना या उन पे कुछ जो प्रतिबंध लगाए जाना राज्यों पे, इस दंड का भय भी अंतर्राष्ट्रीय कानून का पालन करने का आधार तैयार करता है।
पांचवा है अंतर्राष्ट्रीय संस्थाएं। तो अनेक प्रकार की अंतर्राष्ट्रीय संस्थाएं जो हैं वो कानून को लागू कराने के लिए प्रयास करती हैं। संयुक्त राष्ट्र संघ के अंतर्गत सुरक्षा परिषद है और अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय यानी कि इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस, ये ऐसी संस्थाएं हैं जो अंतर्राष्ट्रीय कानून को लागू कराने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। छठा है अंतर्राष्ट्रीय विधि के पालन करने का आधार की विधि की सार्थकता। तो अंतर्राष्ट्रीय कानूनों का पालन इस बात पर भी निर्भर करता है कि कानून कितना महत्वपूर्ण और सार्थक है। कुछ कानून ऐसे महत्वपूर्ण होते हैं कि कोई राज्य आसानी से उनका उल्लंघन नहीं कर सकता है। तो ये प्रमुख आधार थे जिसके कारण जो राज्य होते हैं, राष्ट्र, वो अंतर्राष्ट्रीय विधि का पालन करते हैं। अब आइए देखते हैं दोस्तों, क्या अंतर्राष्ट्रीय कानून वास्तव में कानून है? प्रायः यह विवाद उठता है कि क्या अंतर्राष्ट्रीय कानून वास्तव में कानून कहे जा सकते हैं, क्योंकि पारिभाषिक दृष्टि से इसमें कानून के लक्षण हैं और कुछ लोग इन्हें कानून कहने में आपत्ति प्रकट करते हैं, जबकि कुछ अन्य व्यक्ति इसको कानून का दर्जा देते हैं। दोनों ही अपने अपने तर्क देते हैं। तो पहले आइए देख लेते हैं जो विचारक ये मानते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय कानून वास्तव में कानून नहीं है, उनका तर्क क्या है। अंतर्राष्ट्रीय कानूनों के विपक्ष में प्रमुख तर्क देने वाले विचारकों का मत है, पहला कि ये किसी संप्रभु का आदेश नहीं है। जो लोग अंतर्राष्ट्रीय कानून को कानून कहने से इनकार करते हैं, उनका मुख्य तर्क ये है कि कानून किसी संप्रभु का आदेश होता है और अंतर्राष्ट्रीय कानून किसी संप्रभु का आदेश नहीं है या इनके पीछे कोई संप्रभु नहीं है, इसलिए इनको कानून नहीं कहा जा सकता है। दूसरा तर्क ये है कि ये राज्यों के व्यवहार का मानक है और इसलिए इसे कानून का दर्जा नहीं दिया जा सकता है, ये केवल राज्यों के व्यवहार का मानक है। तीसरा तर्क ये है कि अंतर्राष्ट्रीय कानून बाध्यकारी नहीं है, इनके पीछे कोई ऐसी शक्ति नहीं होती है जो राज्यों को इसके पालन के लिए बाध्य करे। आस्टिन, बेंथम तथा हाफ हाफ जैसे विद्वान मानते हैं कि ये नियम कानून की श्रेणी में नहीं रखे जा सकते हैं क्योंकि इन इन पर जो है किसी बाध्यकारी शक्ति का अभाव है। चौथा तर्क है अंतर्राष्ट्रीय कानूनों के विपक्ष में, वो ये है कि न्यायालय द्वारा मान्यता का अभाव। तो अंतर्राष्ट्रीय कानूनों को न्यायालय के द्वारा कोई मान्यता प्राप्त नहीं होती है। अंतर्राष्ट्रीय कानूनों को लागू करने के लिए ऐसे न्यायालय नहीं है जिनके निर्णय को मानने के लिए राज्य बाध्य हों। पांचवा पांचवा बिंदु यह है कि केवल समझौते पर आधारित। तो जो अंतर्राष्ट्रीय कानून है ये केवल समझौते पर आधारित हैं और जो समझौता, ये जो समझौते हैं कभी भी तोड़े जा सकते हैं, इनके पीछे कोई कानूनी बाध्यता नहीं है। इसके अलावा जो छठा तर्क ये है कि दंड का भय, लोग कानूनों का पालन इसलिए करते हैं क्योंकि उनके पीछे दंड का भय होता है, लेकिन अंतर्राष्ट्रीय कानूनों का पालन कोई इसलिए नहीं भी, इसलिए भी नहीं करता है क्योंकि इनके पीछे कोई निश्चित दंड की व्यवस्था नहीं है। तो इस प्रकार अंतर्राष्ट्रीय कानूनों के विपक्ष में जो तर्क देने वाले विचारक हैं वो अंतर्राष्ट्रीय कानूनों को केवल अंतर्राष्ट्रीय नैतिकता के नियम मानकर चलते हैं, क्योंकि ये बाध्यकारी नहीं है और इनके पीछे कोई दंड का भय नहीं है। राष्ट्र के ऊपर निर्भर करता है कि वो इन कानूनों का पालन करे अथवा नहीं। लेकिन कुछ विचारक हैं दोस्तों जो ये मानते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय कानून भी कानून है, वो भी अपने तर्क देते हैं। तो उन तर्कों को देख लेते हैं जो ये मानते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय कानून भी कानून है। पहला ये है कि सभी कानून संप्रभु के आदेश नहीं होते हैं। दूसरा तर्क है कि इनके पीछे यानी अंतर्राष्ट्रीय कानूनों के पीछे ऐसी शक्ति होती है जो पालन करने के लिए राज्यों को विवश करती है। तीसरा जो इनके पक्ष में तर्क दिया जाता है कि अंतर्राष्ट्रीय कानूनों का उल्लंघन करने वालों को भी दंड दिया जाता है, जैसे कुछ प्रकार के प्रतिबंध लगाए जाते हैं। और चौथा तर्क है कि अंतर्राष्ट्रीय कानून के लिए अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय है, यहाँ भी न्यायालय की व्यवस्था है, केवल राष्ट्रीय कानूनों का पालन करने वाली संस्था नहीं है, लेकिन अंतर्राष्ट्रीय कानून के लिए भी अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय की व्यवस्था की गई है। इसके अलावा संयुक्त राष्ट्र संघ का जो सुरक्षा परिषद है वो भी अंतर्राष्ट्रीय कानूनों का पालन करवाने के लिए राज्यों पे दबाव बनाता है। पांचवा जो तर्क दिया जाता है कि अनेक कानून या अनेक राष्ट्रीय कानून भी समझौते पे आधारित होते हैं, क्योंकि सम केवल जैसा तर्क दिया जाता है अंतर्राष्ट्रीय कानूनों के विपक्ष में कि ये केवल समझौते पे आधारित होते हैं, तो अनेक राष्ट्रीय कानून भी समझौते पर आधारित होते हैं। और छठा तर्क ये है कि कानूनों के उल्लंघन क्या से कानून समाप्त नहीं होते हैं, क्योंकि अनेक राष्ट्रीय कानूनों का भी उल्लंघन होता है और इस प्रकार ऐसा नहीं है कि उनको समाप्त कर दिया जाता है। और सबसे जो अंतिम तर्क है अंतर्राष्ट्रीय कानून के कानून होने के पक्ष में, वो ये है कि अनेक राष्ट्रीय कानून भी अलिखित होते हैं और केवल जनमत पर निर्भर करते हैं। तो दोस्तों, कुल मिलाकर हम कह सकते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय कानून के नियमों को विकसित करके तथा इसका संहिताकरण करके अंतर्राष्ट्रीय संबंधों और विश्व के राष्ट्रों के बीच संबंधों के आधार के रूप में इसकी भूमिका को और भी प्रभावशाली बनाया जा सकता है। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। अंतर्राष्ट्रीय कानून क्या है उसका अर्थ हमने देखा, परिभाषाएं देखी, अंतर्राष्ट्रीय कानूनों के प्रमुख स्रोत, और अंत में हमने देखा कि क्या अंतर्राष्ट्रीय कानून वास्तव में कानून है या नहीं। तो ये था आज का वीडियो दोस्तों। आप इसका pdf भी डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस चैनल margdarshanforcivilservices को सब्सक्राइब अवश्य करें।